namaste, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं आपके पार्टनर के बीच में और आपके बीच में क्या कुछ चल रहा है और वो क्या सोच रहे हैं, ठीक है। कोशिश करते हैं जानने की कि उनके मन में, उनके दिल में, दिमाग में क्या चल रहा है इस वक्त। सबसे पहले है एंजल ऑफ love और वॉकिंग अवे। इस इंसान को ऐसा लगता है कि ये इंसान आपसे दूर भागता रहा और यही वजह थी कि इंसान आपका प्यार कभी रिसीव ही नहीं कर पाया। ये इंसान मतलब आप हो कि उस इंसान से प्यार करते रहें, लेकिन वो प्यार ये इंसान रिसीव नहीं कर रहा था, आपसे दूर भागने की कोशिश कर रहा था, वॉकिंग अवे। ये इंसान आपके प्यार की कदर नहीं कर रहा था और इस बात की समझ इस इंसान को हो चुकी है। इस इंसान को समझ में आ चुका है कि उसके नसीब में प्यार था, लेकिन वो इंसान अपने ही मतलब जो मिल रहा था उसे रिसीव नहीं कर पा रहा था, ठीक है। तो इस इंसान को इस बात का बहुत ज़्यादा रिग्रेट है कि वो इंसान सच्चे प्यार से क्यों दूर भाग रहा था। दी सन, उस इंसान को पता है कि आपके साथ ही उनका ब्राइट फ्यूचर है। उस इंसान को पता है कि अगर वो आपके साथ रहेंगे तो खुश रहेंगे, अगर वो आपसे दूर रहेंगे तो सैड रहेंगे, क्योंकि उनकी सारी खुशी आपसे ही जुड़ी है। द टेम्पल पाथ, आपके पार्टनर एक सही रास्ते पर चलना चाहते हैं। वो इंसान में भी पास्ट में जैसे कि वॉकिंग अवे भी था, ये इंसान दूर भाग रहा था, रास्ते अलग थे, इस इंसान के रास्ते अलग थे। मे बी आपने कई बार इस इंसान को समझाया था कि तुम ये कि जो तुम कर रहे हो गलत कर रहे हो, फिर भी इंसान नहीं मान रहा था इस बात को। देखो कॉन्ट्रैक्ट, ये इंसान आपके साथ जस्टिस नहीं कर पा रहा था, ठीक है। तो द टेम्पल पाथ बता रहा है कि ये इंसान अब सही रास्ते पर चलना चाहते हैं। ये इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है और ये इंसान आपको, आपके feelings को समझ पा रहा है, आपके प्यार को समझ पा रहा है। हो सकता है कि अब तक ये इंसान से पैसों के पीछे भाग रहा था, ठीक है। ये इंसान हो सकता है कि बहुत ज़्यादा मनी माइंडेड था और अपने पैसों की वजह से अपने करियर में ज़्यादा फोकस कर रहा था और आपको इग्नोर कर रहा था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। ये इंसान अब सही रास्ते पर चलना चाहते हैं, इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं और जो कुछ भी पास्ट की बातें हैं वो उन बातों को पकड़ के नहीं रखना चाहते हैं। जो पास्ट की कड़वी बातें हैं वो इंसान उन बातों को भूल भाल कर एक नई शुरुआत चाहते हैं। बॉटम में है मैजिशियन एंड द मिरर। ये इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं। उस इंसान को ऐसा लगता है कि वो आपको मैनिफेस्ट कर पाएंगे, उनको एक विश्वास है कि वो आपको मैनिफेस्ट कर पाएंगे, ठीक है। और बॉटम में है ब्रोकन हार्ट, टूटे हुए दिल को हील करना चाहते हैं आपके। वो आपको इस दर्द से, इस पेन से निकालना चाहते हैं, वो आपको भी हील करना चाहते हैं, वो खुद को भी हील करना चाहते हैं और वो लगातार आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है।
अगर आप कई दिनों से इस इंसान के इंतज़ार कर रहे थे कि इंसान कुछ बोले, कुछ बात करे, कुछ एक्सप्रेस करे अपने दिल की बातें, तो ये फाइनली होते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि इंसान की सारी खुशी आपसे जुड़ी है और वो इंसान अब आपकी तरफ आना चाहते हैं। द टेम्पल पाथ, इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल ग्रोथ हुई है और वो पर्सन आपको भी बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल मानते हैं। आपको कुछ पैसे वापस देने के बहाने भी आ सकते हैं आपके लाइफ में वापस, ठीक है। वो इंसान कुछ ना कुछ बहाना बनाएंगे कि हाँ तुम्हारे ये पैसे मेरे तरफ बाकी थे, ठीक है, कुछ ना कुछ बहाना बनाएंगे बस आपसे बात करने के लिए। लेकिन अभी इंसान जब आएंगे तो बहुत ज़्यादा शांत, बहुत सुकून मिलेगा आपको भी इनसे बात करके, क्योंकि इंसान समझ चुका है कि इनकी सारी खुशी आपके साथ है और वो शांति से बात करना चाहते हैं। द टेम्पल पाथ, कहीं ना कहीं वो बहुत ही स्पिरिचुअली फील कर रहे हैं आपके लिए। अगर अब तक ये इंसान समझ नहीं पा रहे थे कि इसको क्या करना है, रास्ता नहीं दिख रहा था आपकी तरफ आने के लिए, तो अब ये इंसान समझ भी पाएंगे और रास्ता भी मिलेगा आपकी तरफ आने के लिए। और अगर रास्ता भी नहीं मिलेगा तो वो कुछ ना कुछ बहाना ज़रूर बनाएंगे, ठीक है। मुझे आप दोनों में से जो डिस्टेंस था वो कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर लॉन्ग डिस्टेंस में तो, तो वो ट्रैवल करके आएंगे, और अगर इमोशनल डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आया है तो वो जो डिस्टेंस है वो ख़त्म होते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और जैसे कि हमने बॉटम में देखा था कि वॉकिंग अवे, ये इंसान आपसे दूर भाग रहा था, लेकिन अब नहीं, अब ऐसा नहीं होगा। ये इंसान अब डिसाइड करे कि मुझे उसकी तरफ जाना है और मुझे उसके साथ खुश रहना है, ठीक है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल यहाँ पर एनर्जी आई है कि आपके पार्टनर बहुत ही पॉजिटिव थिंकिंग है उनके दिल में आपके लिए। वो अब आपसे दूर नहीं भागना चाहते, वो आपके करीब आना चाहते हैं, वो आपसे बात करना चाहते हैं, ठीक है। ओके, तो टैरो से देख लेते हैं। ओह माय god, डेफिनेटली यहाँ पर दी एंड हुआ है, दी एंड हुआ है और अब एक रिबर्थ, इस रिलेशन का रिबर्थ करना चाहते हैं आपके पार्टनर। मुझे यहाँ पर ज़्यादातर गलत फहमियाँ का शिकार हुए हो आप, ऐसा भी फील हो रहा है। ऐसे वाइब्स आ रहे कि इस इंसान ने कभी इतनी बड़ी गलती की भी नहीं थी तो भी आपको लगता है कि बहुत बड़ी गलती की है, या हो सकता है कि इस इंसान ने आपको थर्ड पार्टी में डाला है, ठीक है। तो ये इंसान चाहता है कि आप इन्हें समझो। इस इंसान का कहना है कि मैं इतना बुरा नहीं हूँ कि तुम जितना बुरा मुझे समझते हो। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी बता रही है कि ये इंसान रिवर्थ चाहता है। इस इंसान को पता है उसने आपको धोखा दिया है, उसने आपके साथ झूठ बोला, जो कुछ भी आप बातें आप दोनों के बीच में हुई है, जिस बात की वजह से आपको लगता है कि आपके साथ धोखा हुआ है, तो ये इंसान चाहता है ये कबूल करना कि हाँ गलती हुई है मुझसे, लेकिन मैं उस गलती को सुधारना भी चाहता हूँ। टेन ऑफ सोर्ड्स, रिबर्थ, सब कुछ ख़त्म हो चुका है लेकिन एक नए सिरे से सब कुछ शुरू होने वाला है, रिबर्थ होने वाला है। और ten of swords, Libra, Aquarius, Gemini, मुझे ऐसा लगता है कि धोखेबाजी हुई है आपके साथ, ठीक है। और अब वो इंसान अपनी गलतियों को सुधारने के लिए तैयार है। देखो डेफिनेटली तैयार है वो इंसान अपनी गलतियों को सुधारने के लिए, क्योंकि यहाँ पर है फोर ऑफ सोर्ड्स, रातों की नींद गायब है, आपके बारे में सोच सोच कर परेशान है, अपनी गलतियों का रिग्रेट है। तो ये सारी बातें हैं यहाँ पर जो इंसान को मजबूर कर रही है आपके पास आने के लिए और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने के लिए। ये इंसान डेफिनेटली आपके पास आएंगे और वो बोलेंगे, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए तो ऐसा भी है कि इस इंसान ने इतनी बड़ी गलती की भी नहीं है तो भी ऐसा मतलब ऐसा व्यू बन गया है कि इस इंसान ने बहुत बड़ी गलती की है, ऐसी गलतफहमी हुई है आपकी, ऐसा भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर बहुत बड़ी गलती इस इंसान ने की है, थर्ड पार्टी में आपको डाल के रखा है। और कुछ लोगों के लिए ऐसा है कि आपको गलतफहमी हुई कि इसने बहुत बड़ी गलती की है, लेकिन इसने वैसा कुछ किया नहीं है आपके पार्टनर ने, बस ये आपकी गैर बस ये आपकी गलतफहमी है। तो हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं हो सकती, लेकिन यहाँ पर ऐसे वाइब्स है, ठीक है। तो आपके पार्टनर परेशान है और कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि आप दोनों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। वो कोई भी हो सकता है, कोई समाज में आप दोनों को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है और डेफिनेटली आपके पार्टनर इस रिलेशन की एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं। मैंने बोला ना, एक नई शुरुआत, रीबर्थ। ये जो परेशानी है, जो अंधेरा है, इसको ख़त्म करना चाहते हैं आपके पार्टनर और रीबर्थ चाहते हैं, डेथ, एक न्यू बिगनिंग। जो तकलीफ़ आपको हो रही है इस इंसान को भी हो रही है। ये ये जो इंसान है इससे भी वो बर्दाश्त नहीं हो रहा है। देखो वो मे बी यहाँ पर कुछ लोगों के लिए फैमिली इशू भी हो सकता है, अपनी फैमिली की वजह से वो इंसान आपके करीब नहीं आ पा रहा था, आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहा था, या अपने करियर की वजह से वो इंसान आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहा था, ऐसा भी हो सकता है। और जिनके लिए थर्ड पार्टी है वो तो मैं कुछ बोल नहीं पा रही हूँ, लेकिन जिनके लिए थर्ड पार्टी नहीं है तो डेफिनेटली ये इंसान अपने करियर की तरफ ध्यान देता रहा, अपने परिवार की सुनता रहा और आपको लगा कि इंसान आपके साथ धोखा कर रहा है। नाइन ऑफ वॉन्ड्स और एट ऑफ वॉन्ड्स, ये इंसान बहुत जल्द आपको कॉल करना चाहता है, ठीक है। कम्युनिकेशन मुझे डेफिनेटली यहाँ पर दिख रहा है। ये इंसान आपको कॉल कर सकता है, मैसेज कर सकता है और आपको जो गलतफहमियाँ हुई है, गलतफहमियों को ये इंसान क्लियर करना चाहता है। तो आपको ये ज़रा संभल के रहना है। जब आप दोनों की बात होगी तो हो सकता है कि गुस्से में आप दोनों एक दूसरे के ऊपर भड़क जाओ, ठीक है। मे भी कुछ ऐसे बात हो सकती है जिसके बारे में आपको बहुत गुस्सा आएगा अगर ये इंसान आपसे बात करेगा तो, ठीक है। कॉल मैसेज आ सकता है, लेकिन बहुत चांसेस के आर्गूमेंट हो सकते हैं, झगड़े हो सकते हैं, तो थोड़ा अलर्ट रहने की आपको आवश्यकता है। राशि है एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, तो आपको थोड़ा शांत रहना होगा। इस इंसान को बात करने दो, आप इस इंसान को बिल्कुल टोकना मत, टोकना ही मत। इस इंसान को जो बोलना है वो बोलने दो, ठीक है। एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी बता रही है इंसान बहुत कुछ बताने वाले हैं, इनके पास अब बहुत कुछ है आपसे शेयर करने के लिए, उनको शेयर करने दो, उनको बोलने दो। ये जब तक बोलेंगे नहीं तो इनके दिल की बातें आपको समझेगी कैसे, ठीक है। तो इस इंसान को बोलने दो, जो बोलना है आप टोकना मत, ठीक है।
और डेफिनेटली कॉल मैसेज यहाँ पर आएगा। तो ये बात है। तो जो कुछ भी गलतियाँ की है अब वो बोलने भी वाले हैं कि उन्होंने क्या कुछ किया है और क्यों किया है। हर बात का रीज़न देंगे वो आपको, ठीक है। कुछ बातों को क्लियर वो डेफिनेटली करना चाहते हैं। ये इंसान को पता है कि आप उनसे सच्चा प्यार करते हो, इस इंसान को पता है कि आप मतलब आपके अंदर कोई कमी है ही नहीं। द एम्प्रेस और द लवर्स, ये दोनों कार्ड बता रहे हैं कि इस इंसान का पूरा विश्वास है कि आप उनसे प्यार करते हो, लेकिन डेफिनेटली झगड़े तो हुए हैं और ये इंसान अपना प्यार आपको ज़ाहिर करना चाहते हैं। वो बताना चाहते हैं कि आप कितने खूबसूरत हो, वो बताना चाहते हैं कि आपका प्यार भी सच्चा है, वो ये भी बताना चाहते हैं कि आप अगर उनसे प्यार करते हो सच्चा तो वो भी आपसे कम प्यार नहीं करते, वो भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक queen of wands, queen of wands की एनर्जी बता रही है कि इस इंसान को बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन हो रहा है और ये सारी बातें वो आपसे छुपा रहे हैं। क्यों छुपा रहे हैं? क्योंकि आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा झगड़े हुए हैं, मनमुटाव हुए हैं, ये इंसान नाराज़ है किसी बात को लेकर, या हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा नाराज़ हो, तो ये इंसान अपनी सारी feelings आपसे शेयर नहीं कर पा रहे हैं। जब जैसे कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, वो आपकी ब्यूटी को बहुत एडमायर करते हैं, वो आपकी खूबसूरती को बहुत ज़्यादा मतलब उनको बहुत पसंद हो आप, आपके रहने का स्टाइल, आपकी खूबसूरती, आपके बात करने का अंदाज़। द एम्प्रेस और ये क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, ये दोनों कार्ड बता रहे हैं कि आप इस इंसान को बेहद बेहद पसंद हो और ये इंसान प्यार भी करते हैं, लेकिन हाँ गलतियाँ की है इस इंसान ने, वो जाने अनजाने में क्यों ना हो, लेकिन गलतियाँ तो की हैं। और यहाँ पर है फोर ऑफ पेंटाकल्स, इतना सब कुछ फील करने के बाद भी वो अपने feelings छुपाते क्यों है, लेकिन ज़्यादा दिन तक ये नहीं छुपाएंगे क्योंकि वो अब बात करनी पड़ेगी उनको, क्योंकि उस इंसान को खुद एक नई शुरुआत करनी है और उनको भी ऐसा लगेगा कि कब तक हम कब तक देर लगाएंगे, कितने दिन हम एक दूसरे से दूर रह पाएंगे। तो वो ये सब कुछ जान रहे हैं, वो समझ रहे हैं और आपके बिना बेचैन हैं। अपनी गलतियों, अगर गलतियाँ हुई भी है तो माफ़ी मांगेंगे, ठीक है। तो आपकी खूबसूरती, आपका प्यार ने इस इंसान का दिल जीत लिया है। ना ना आप में खूबसूरती की कमी है, ना आप में प्यार की कमी है, आपने बहुत प्यार किया इस इंसान से, ठीक है। और दी मून, नाराज़गी तो है, जो पास्ट की बातें हैं वो इंसान भूल तो नहीं पा रहे हैं, लेकिन नई शुरुआत भी करना बहुत ज़रूरी हो गया है। जो कुछ भी पास्ट की बातें हैं, जो गलत फहमियाँ हैं, उनको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, ऐसा आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ है unki current feeling. अब देख लेते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है। आपके लिए गाइडेंस है पेशेंस, ट्रैवलिंग और पोस्टपोनमेंट। पोस्टपोनमेंट सबसे पहले तो आपको पेशेंस रखना होगा। यहाँ पर ट्रैवलिंग है, नंबर सेवन है, नंबर एट है, नंबर फोर है, आपके लिए कुछ खास हो सकते हैं। यहाँ पर मैं जैसे कि पहले भी बोला कि इंसान ट्रैवल करके आपके पास वापस आ सकते हैं, आप लॉन्ग डिस्टेंस में हो सकते हो, आपकी कॉल मैसेज पर बात हो सकती है, बहुत चांसेस है। थोड़ा सा पेशेंस रखो, सब कुछ ठीक होने वाला है। और ट्रैवलिंग ये बता रहा है कि अचानक से होगा, जो भी होगा बस अचानक से होगा। आप में से कुछ लोग जॉब चेंज कर सकते हो, घर शिफ्ट कर सकते हो या कहीं घूमने के लिए जा सकते हो, ठीक है।
एक जगह से कहीं दूसरी जगह पर आप जा सकते हो और थोड़ा पेशेंस अगर आप रखते हो तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। भगवान पर विश्वास रखो, अपने आप पर, अपने प्यार पर विश्वास रखो, सब कुछ ठीक होगा। और पोस्टपोनमेंट ये बता रहे कि आप खुद को उस ब्लैक एंड वाइट की एनर्जी से बाहर ही नहीं निकाल पा रहे हो। खुद को बाहर निकालो, आप बहुत आगे जा सकते हो, आप सक्सेस हो सकते हो, लेकिन आपने अपने आप को स्टक करके रखा है, आप आगे बढ़ने का नाम ही नहीं ले रहे हो, ठीक है। तो इस एनर्जी से आपको बाहर निकलने की आवश्यकता है। दूसरों के साथ कंपैरिजन नहीं करना है खुद को। हर किसी की डेस्टिनी अलग है, हर किसी की ज़िंदगी अलग है, हर किसी के प्रॉब्लम्स अलग है। आप दूसरों के साथ कंपैरिजन करके आप खुद को ही इंसल्ट कर रहे हो। ऑर्डिनरीनेस बता रहा है कि आपने बहुत मेहनत की है इस इंसान के लिए, ठीक है। अब आपको इस इंसान के लिए कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, बस थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, ठीक है। नंबर फोर, डबल फोर, ट्रिपल फोर शायद आपको दिख रहा हो, बस थोड़ा सा पेशेंस रखो, सब कुछ ठीक होने वाला है। यहाँ पर बहुत चांसेस है कि आप दोनों की शादी तक हो सकती है। ये इंसान जो कुछ भी इसने गलतियाँ की है फुल रिग्रेट है और वो शादी के लिए भी पूछेंगे, वो रिलेशन को आगे बढ़ाने के लिए पूछेंगे। यहाँ पर पार्टिसिपेशन बता रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा दोनों बातें करेंगे और कुछ गुड न्यूज़ भी आपको मिल सकती है इस इंसान की तरफ से। अब वो कोई भी बात हो सकती है, चाहे उनको जॉब लगी हो या अगर कोई प्रॉब्लम था, फाइनेंशियल इशू था तो वो ख़त्म हुआ हो, ठीक है, जो कुछ भी प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ हो, ऐसा हो सकता है। तो इस इंसान की तरफ से आपको कोई गुड न्यूज़ भी मिल सकती है, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस तो आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। और बात तो होकर रहेगी, यहाँ पर कम्युनिकेशन डेफिनेटली होने वाला है। वही तो कोई ना कोई सॉल्यूशन ज़रूर निकलेगा और आपके जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व ज़रूर होंगे। अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली आपको चाहे फाइनेंस के बारे में हो, जैसे कि मैंने पहले ही बोला कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जिनको फाइनेंशियल इशू है, तो ये ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, अगर आप कहीं जॉब ढूंढ रहे हो तो आपको जॉब मिल सकता है, नई नई अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। Not the right time, definitely ये जो अभी वक्त चल रहा है वो ठीक नहीं है आपके लिए, बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग टाइम है, लेकिन अब इसके ऊपर कोई ना कोई सोल्यूशन ज़रूर निकलेगा। आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा होगा, अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। अभी फ़िलहाल चैलेंजिंग टाइम है, राइट टाइम नहीं है आपके लिए, ठीक है। It's up to you, लेकिन ये आपके ऊपर भी है कि आप कितना एफर्ट करते हो आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। हम इस प्यार के बारे में बात नहीं करें, ओवरऑल लाइफ के बारे में बात करें कि आप अपने करियर में, अपने बिजनेस में जो कुछ भी आप अचीव करना चाहते हो लाइफ में, ये आपके ऊपर है कि आप कितने ज़्यादा एफर्ट डालते हो उस काम के लिए।
टेक एक्शन जो कुछ भी आप अपने लाइफ में अचीव करना चाहते हो, जो भी आपका गोल है, वो चाहे करियर के बारे में हो, चाहे बिजनेस के बारे में, जो कुछ भी आप अचीव करना चाहते हो, उसके लिए आपको टेक एक्शन, आपको एक्शन लेना पड़ेगा। एक्शन लिए बिना कुछ नहीं होगा, ठीक है। सपने देखने से सपने पूरे नहीं होंगे, उसके लिए एक्शन लेना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी और उसके बाद द सिचुएशन विल इम्प्रूव और उसके बाद सब कुछ ठीक होने वाला है, ठीक है। तो यही थे आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।